नमस्कार, Next9news देख रही हैं आप और मैं हूं आपके साथ प्रज्ञा सिंह। बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे आज के इस खास वीडियो में। वीडियो की शुरुआत करेंगे और बात करेंगे Congress नेता RahulGandhi की। RahulGandhi इस वक्त अमेरिका के 10 दिवसीय दौरे पर हैं। लगातार RahulGandhi आम जनता को संबोधित करते हुए नजर आ रहे हैं और उनके बयानों से भारत देश में खलबली मचते हुए दिखाई दे रही है। लेकिन आपको बता दें कि अब RahulGandhi मुश्किलों में फंसने वाले हैं, क्योंकि आपको बता दें कि मोदी सरनेम मामले में सबसे कड़ी सजा पाने वाले RahulGandhi, जो अपनी लोकसभा सदस्यता को भी गंवा चुके हैं, अब उनकी मुश्किलें एक बार और बढ़ चुकी हैं। दरअसल आपको बता दें कि RahulGandhi के खिलाफ महाराष्ट्र के भिवांडी Court में मामला दर्ज कराया गया है। RSS पर दिए गए विवादित बयान के चलते ये मामला RahulGandhi के खिलाफ दर्ज किया गया। मिली जानकारी के मुताबिक साल 2014 में RahulGandhi ने महात्मा गांधी पर बयान देते हुए RSS संघ को लेकर कुछ ऐसा कह दिया था जिसकी वजह से RSS समुदाय की भावनाएं आहत हुई और इसी के चलते उनके खिलाफ ये मामला दर्ज कराया गया। आपको बता दें कि RahulGandhi जो पहले ही मानहानि मामले में 2 साल की सजा के दोषी करार किए गए हैं, अब ऐसे में उनके खिलाफ एक और मामला दर्ज हो चुका है। बता दें कि महाराष्ट्र के भिवांडी Court में RahulGandhi के खिलाफ 6 जून को सुनवाई होगी। इससे पहले जो सुनवाई हुई थी उसमें RahulGandhi के वकील की तरफ से जो रिपोर्ट है वो सबमिट की गई थी। हालांकि RahulGandhi की पेशी की भी बात की गई, लेकिन RahulGandhi पेश नहीं हुए। इतना ही नहीं, RahulGandhi के खिलाफ झारखंड में भी 3 मामले दर्ज हैं। अमित शाह पर दिए गए विवादित टिप्पणी को लेकर Congress पार्टी के दिग्गज नेताओं का कहना है कि आगामी लोकसभा चुनाव को देखते हुए ये बीजेपी की साजिश है। वहीं भारतीय जनता पार्टी के नेता कहते हुए नजर आ रहे हैं कि ये कानूनी प्रक्रिया है और कानूनी प्रक्रिया के चलते ही Court और पुलिस अपना काम कर रहा है। इसमें आखिरकार भारतीय जनता पार्टी का क्या रोल हो सकता है? लेकिन कहीं ना कहीं आगामी लोकसभा चुनाव से पहले RahulGandhi के खिलाफ इतने सारे मुकदमे कहीं ना कहीं राजनीतिक गलियारों में कयासों को और ज्यादा बढ़ावा देते हुए नजर आ रहे हैं। आपको बता दें कि RahulGandhi अब 10 दिवसीय दौरा खत्म करके जल्दी ही अमेरिका से वापस आ जाएंगे और ऐसे में जहां एक ओर मोदी सरनेम मामले में उनकी Court में पेशी होनी है एमपी एमएलए, तो वहीं दूसरी ओर झारखंड Court में भी, झारखंड हाई Court में भी 16 जून को RahulGandhi को पेश होना होगा, जहां पर Court ने सख्त हिदायत दी है कि उन्हें फिजिकल पेशी के लिए Court में आना होगा। वहीं दूसरी ओर अब जिस तरह से महाराष्ट्र के भिवांडी Court में भी 6 जून को RahulGandhi को पेश होना अनिवार्य है। अब ऐसे में देखना यही होगा कि इन तमाम कानूनी, अ, पचड़ों में फंसते हुए RahulGandhi क्या वाकई में आगामी लोकसभा चुनाव से पहले सलाखों के पीछे नजर आएंगे। इन तमाम सवालों को लेकर आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें और बाकी ऐसी खबरों के लिए देखते रहें Next9news।